आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ नमशकार दोस्तों, तो प्रश्ण है मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन चुनिए आपका पहला कथन है इन चित्रों को बनाने में नील, हल्दी, फूल पेड़ों के रंग आदिका इस्तमाल किया जाता है दूसरा कथन है इन चित्रों में इनसान, जानवर, पेड़, फूल, पंची, मचलियां आरे दिखाए जाते है आपका तीसरा कथन है यहाँ लोग चित्रकला बहुत पुरानी है और इसका नाम मधुबनी नामक स्थान के नाम पर पड़ा और आपका चौथा कथन है मधुबनी नामक मधुबनी राजस्थान का आती परसिद जला है तो अगर हम मधुबनी चित्रकला की बात करते हैं तो जो मधुबनी चित्रकला है यहाँ बिहार की बहुत ही परसिद चित्रकला है और यहाँ जो चित्रकला है इसको बनाने में नील का प्रियोग होता है इसके अलावा हल्वी और फूल पेडों के रंगों का इस्तिमाल होता है के रंगों का इस्तिमाल इसमें होता है इसके अलावा जो है ये जो मद्वनी चुत्रकला है इसमें इनसान, कुमा जानवर, पेड, फूल, पंची और मच्छियां ठीके तो ये अलग-अलग जो चुत्र है ये इसमें दिखाए चाते हैं तो हम लिख सकते हैं इनसान, जानवर, पेड, इसके अलावा मच्छियां, कुमा पंची, आली तो ये सबी चुत्र जो है इस चुत्रकला में दर्शायज आते हैं इसके लावा जो मधुबनी है यहाँ एक बहुत ही पुरानी चुत्रकला है जो की मधुबनी नामक स्थान के नाम पर ही इस चुत्रकला का नाम मधुबनी चुत्रकला पड़ा है तो हम इसको लिख लेते हैं बिहार के मधुबनी नामक स्थान से बिहार में मधुबनी नामक स्थान है जिसके नाम पर मधुबनी चुत्रकला का नाम पड़ा है तो यहां पर मधुबनी चुत्रकला के बारे में ये कुछ विशिस्ताएं हैं अब जो कथन सही है वहाँ पहला कथन जो है कि इसमें हल्दी नील पूल पेड़ों के रंग इस्तमाल होते हैं तो यह सही कथन है दूसरा कथन भी सही है कि इसमें इंसान जानवर फूल पंची मच्चियां दी दिखाए जाते हैं तीसरा कथन भी सही है कि यहां मधुबनी नाम पर प्रसिद्ध स्थान के नाम पर इसका नाम पड़ा है जो चौत्था विकल्प है कि यहां राजिस्थान का प्रसिद्ध जला है मदवनी यहां जलत विकल्प है तो सही विकल्प है A, B और C यानि आपका विकल्प जो चौत्था वाला है A, B और C यहां सही है बागी विकल्प गलत हो जाएंगे ठीक है? धन्यवाद सो चार सुपर